nitish kumar जी के इरादे इतने मजबूत हैं कि विपक्ष के लोग कोई भी एंगल देने की कोशिश करें, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। nitish kumar जी ने अपने मैनेजमेंट, अपनी कार्यशैली, अपने विजन के दम पर बिहार में विकास की रफ्तार को इतना बढ़ाया है, आगे भी यह रफ्तार चलती रहेगी।
नमस्कार, स्वागत है आपका the India top में। मेरा नाम है विशाल। बिहार सत्याग्रह की धरती कही जाती है, यहीं से गांधी जी ने चंपारण से सत्याग्रह का जो है यात्रा शुरू किया था। आपको बता दें कि nitish kumar जो बिहार के मुख्यमंत्री हैं, लगातार वो बिहार को एक आयाम पर, एक ऊंचाई पर ले जाने की बात करते हैं और गांधी जी के कदमों पर चलते हैं। उनकी जो योजनाएं रहती है, तमाम जो गांधी जी के विचार से प्रेरित योजनाएं, चाहे शराबबंदी हो या फिर बिहार में दहेजबंदी की बात हो। तो अब nitish kumar दौरा पर निकल रहे हैं, यात्रा पर निकल रहे हैं, समाज सुधार यात्रा पर निकल रहे हैं और ये 22 दिसंबर से 15 जनवरी तक चलेगा। तमाम जिलों में घूमेंगे और समाज सुधार यात्रा करेंगे और इसी सब को लेकर के हम बात करने के लिए मौजूद हैं। और अभिषेक झा हमारे साथ है जो कि JDU के प्रवक्ता हैं। अभिषेक जी, ये बताइए कि nitish kumar मुख्यमंत्री जो बिहार के मुख्यमंत्री हैं, वो लगातार बिहार को एक ऊंचाई पर ले जाने की बात करते हैं, गांधी जी से प्रेरित हैं, इस बार समाज सुधार यात्रा पर जा रहे हैं, क्या कुछ रहेगा खास इसमें?
देखिए, आदरणीय nitish kumar जी ने एक बेंचमार्क सेट किया है पूरे देश में जनता के साथ सीधा संवाद स्थापित करने का। जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम के माध्यम से भी इतने वर्षों तक लगातार मुख्यमंत्री जी जनता की समस्याओं से रूबरू होते हैं। जनता में भी एक अलग सा कॉन्फिडेंस होता है, उत्साह होता है कि वो लोग अपने मन की बातें सीधा अपने मुख्यमंत्री से कह सकते हैं। अब इसी क्रम में nitish kumar जी ने बिहार में इतनी यात्राएं की हैं। मुख्यमंत्री बनने के बाद यह 13वीं यात्रा है। हर यात्रा में वो तो सरकारी जो कार्य होते हैं उनकी समीक्षा करते हैं, विकास कार्यों की समीक्षा करते हैं, लेकिन एक खास चीज़ इस यात्रा में ये भी है, यह समाज सुधार यात्रा है। गांधी जी के विचारों के अनुरूप चलकर आदरणीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी ने बिहार जैसे कम राजस्व वाले प्रदेश में भी मजबूती के साथ पूर्ण शराबबंदी को लागू किया। किस तरह से लोगों में जागरूकता और फैले, लोग अलर्ट हों, लोगों का रुझान इसकी तरफ हो, सबका परस्पर सहयोग मिले और मजबूती के साथ यह कानून लागू हो, इस यात्रा के माध्यम से nitish kumar जी यह भी करेंगे।
आपने इस यात्रा के माध्यम से एक शब्द का इस्तेमाल किया है, राजस्व। विपक्षी पार्टी लगातार ये कहते हैं कि शराबबंदी जो बिहार में लागू किया गया है, जिससे राजस्व का काफ़ी नुकसान हो रहा है। कई ऐसी योजनाएं हैं जो धरातल पर इसी कारण नहीं उतर पा रही, जो कि राजस्व नहीं है, पैसा नहीं दिया जा रहा है। कितना इसमें सच्चाई है?
पैसे मिले, राजस्व मिले, हमारा फायदा हो, इसके लिए हम अपने युवा पीढ़ी को नशे के दलदल में धकेल दें, यह मानसिकता विपक्ष के लोगों की हो सकती है। लेकिन nitish kumar जी के इरादे इतने मजबूत हैं कि विपक्ष के लोग कोई भी एंगल देने की कोशिश करें, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। समीक्षा हमेशा इस बात की होती है कि कैसे हम शराबबंदी को सफल तरीके से, मजबूत तरीके से बिहार में और लागू कर सके। इस बात की समीक्षा नहीं है कि कैसे हम लोग इनका पॉलिटिकल एंगल साधते रहें। nitish kumar जी ने अपने मैनेजमेंट, अपनी कार्यशैली, अपने विजन के दम पर बिहार में विकास की रफ्तार को इतना बढ़ाया है, आगे भी यह रफ्तार चलती रहेगी।